खोपड़ी की झील तो कहीं सांप ही सांप। ये है भारत की 7 रहस्यमयी जगहें। दुनिया में ऐसे कई रहस्यमयी जगहें हैं जिनके बारे में सुनकर काफी हैरत होती है। हालांकि इस मामले में भारत भी पीछे नहीं है। आज हम आपको यहाँ 10 ऐसी जगहों के बारे में बताने जा रहे हैं जो लोगों के लिए रहस्य बना हुआ है। इनमें कोई जगह इंसानी खोपड़ी झील के लिए जाना जाता है तो कोई सांपों का बसेरा के लिए। यहाँ है इंसानी खोपड़ी का झील। उत्तराखंड के चमोली जिले में स्थित रूपकुंड लेक को इंसानी खोपड़ी का झील भी कहा जाता है। यह झील लोगों के लिए आज भी मिस्ट्री बनी हुई है क्योंकि यहाँ अब तक करीब 600 सेकंड ज्यादा पुरानी इंसानी खोपड़ी मिल चुकी है। सांपों का बसेरा महाराष्ट्र के सोलापुर जिले स्थित शेतपाल गांव में सांपों का बसेरा है। यहाँ हर घर में आपको कोबरा जैसे खतरनाक सांप घूमते नजर आ जाएंगे, लेकिन आज तक यहाँ कोई घटना नहीं घटी है। हालांकि इसके पीछे का कारण क्या है, इसकी गुत्थी अब तक नहीं सुलझ सकी है। यहाँ पक्षी करते हैं सामूहिक रूप से सुसाइड। असम के जटिंगा में सबसे ज्यादा पक्षी सामूहिक रूप से सुसाइड करते हैं। बताया जाता है कि सितंबर और अक्टूबर के महीने में प्रवासी पक्षी अंधेरी और धुंधली रातों में उड़ते हुए आते हैं और पेड़ घरों से टकरा जाते हैं, जिसके कारण उनकी मौत हो जाती है। यहाँ पैदा होते हैं जुड़वा बच्चे। केरल के मलप्पुरम जिले स्थित कोडनी गांव में ज्यादातर जुड़वा बच्चे ही पैदा होते हैं। ऐसा क्यों होता है, इसका जवाब आज तक कोई साइंटिस्ट भी नहीं दे पाए। बता दें कि 2000 आबादी वाले इस गांव में 350 पेयर ट्विन्स हैं। लोग इसे ट्विन टाउन के नाम से भी जानने लगे हैं। यहाँ के घरों में नहीं होते हैं दरवाजे। महाराष्ट्र के शनि शिंगणापुर गांव के घरों में दरवाजे नहीं होते हैं। ऐसा माना जाता है कि इस गांव पर शनि देव की कृपा है। इतना ही नहीं, इस गांव का क्राइम रेट भी शून्य है। आपको बता दें कि इस गांव में यूको बैंक का एक ब्रांच भी है जो लॉकलेस है। हिमाचल प्रदेश के स्पीति जिले स्थित गुई गांव में आज भी एक मम्मी लोगों के लिए रहस्य बना हुआ है। बताया जाता है कि यह मम्मी 500 साल पुराने संघ टेंजिंग संघ टेंजिंग नाम के बुद्धिस्ट मोंक की है। इतना ही नहीं, जब ये लोगों को मिला था तो उनकी बॉडी पर स्किन और बाल दोनों मौजूद थे। हिलता हुआ खंभा। हम सब जानते हैं कि आंध्र प्रदेश के लेपाक्षी की गिनती ऐतिहासिक जगहों में होती है। आपको बता दें कि यहाँ मौजूद ये खंभा हिलते रहता है, लेकिन आज तक कोई दुर्घटना नहीं घटी है।